मैं Rashmi Bhelwa, सहायक प्राध्यापक वनस्पति शास्त्र, शासकीय नागरिक कल्याण महाविद्यालय नंदीनगर, दुर्ग से। आज हम बीएससी सेकेंड ईयर के सेकेंड पेपर के Unit-1 से एक शॉर्ट नोट insectivorous plant या जिसे कार्निवोरस प्लांट्स भी कहते हैं, उसके बारे में हम देखेंगे। जैसे कि इस insectivorous Plants को हम कीटभक्षी प्लांट भी कहते हैं। ये ऐसे पौधे होते हैं जिनमें क्लोरोफिल की जो है वो अधिकता होती है, इसलिए ये प्रकाश संश्लेषण के द्वारा कार्बोहाइड्रेट का निर्माण तो कर लेते हैं, लेकिन और इनको हम स्वयंपोषी कहते हैं, लेकिन ये ऐसे दलदली क्षेत्रों में उगते हैं जहाँ पर भूमि में नाइट्रोजन यौगिक की कमी होती है और नाइट्रोजन हम जानते हैं कि पौधों की वृद्धि के लिए बहुत आवश्यक होता है और इसलिए जो है उस नाइट्रोजन की पूर्ति के लिए ये इंसेक्ट्स को जो है अपने भोजन में जो है शामिल करते हैं। अब स्वाभाविक सी बात है कि जब ये इंसेक्ट को अपने भोजन में शामिल कर रहे हैं तो क्या करना पड़ेगा, इनको जो है कुछ ना कुछ जो है कुछ अपने आप में जो है चेंजेस करने पड़ेंगे। और हमारे भारत में insectivorous Plants जो हैं वह अधिकतर आसाम, कश्मीर, दार्जिलिंग आदि जगह पाए जाते हैं। Insectivorous Plants का यदि हम यहाँ पे एग्जाम्पल देखें तो जैसे कॉमनली हमारे यहाँ जो मिलते हैं वो है Venus fly trap, pitcher plant, Drosera, Utricularia आदि। और इनका यदि हम कैरेक्टर्स देखें तो सबसे पहले इनमें नाइट्रोजन की कमी होती है और ये ऐसी जगह में पाए जाते हैं जहाँ पर नाइट्रोजन की बहुत ज़्यादा कमी होती है और ये पौधे उन नाइट्रोजन को प्राप्त करने के लिए इंसेक्ट को डाइजेस्ट करते हैं और उसमें से नाइट्रोजन को एब्जॉर्ब करते हैं और अपनी पत्तियों के द्वारा ये इसका उपयोग कीड़े को पकड़ने के लिए या इंसेक्ट को ट्रैप करने के लिए उपयोग में लाते हैं। यहाँ पर हम इसमें और भी देखें तो ये कुछ अट्रैक्शंस अपने आप में या कुछ कहना चाहिए कुछ अपने आप में चेंजेस जो है वो इनको लाना पड़ता है ताकि इंसेक्ट्स जो है उनकी तरफ अट्रैक्ट हो। तो सबसे पहला जो है ये क्या करते हैं कि बहुत ज़्यादा कलरफुल होते हैं और उनका जो अपीयरेंस होता है वो शाइनी होता है, चमकीला होता है, जिससे कीड़ा उनकी तरफ अट्रैक्ट होता है। साथ ही साथ इसमें जो है बहुत अच्छी खुशबू आती है और इनमें जो नेक्टर है मन मकरंद वो अधिक मात्रा में पाया जाता है, जिससे भी इंसेक्ट्स जो है उनकी तरफ अट्रैक्ट होते हैं और उनसे अट्रैक्ट होते हैं जब तो ये खुशबू और सुंदरता के कारण, तो वो इंसेक्ट को जो है वो ट्रैप कर लेते हैं और इनमें इनकी पत्तियों में या उनके उस पार्ट में जहाँ कीड़े को उन्होंने ट्रैप किया है वहाँ पे हेयर के समान संरचनाएँ पाई जाती हैं, जो कि एक बार उनके चंगुल में यदि वो कीड़ा फंस चुका है तो वो जब तक उसके अंदर से सारे एब्जॉर्ब न्यूट्रिएंट्स एब्जॉर्ब ना कर ले तब तक वो वहाँ से छूट नहीं पाता। और इनमें जो है डाइजेस्टिव एंजाइम्स जो है उसका सिक्रीशन होता है, जिससे वो कीड़े में उपस्थित सारे जो न्यूट्रिएंट्स हैं उसको अपने आप में डिसॉल्व फॉर्म में चेंज करते हैं और ये जो है उनको एब्जॉर्ब कर लेता है। तो इस तरीके से हम देखते हैं कि ये जो है अधिकतर गीले नमी दलदली वाले स्थान पर पाए जाते हैं और जहाँ पर बहुत अधिक जो है काहे वो उपस्थिति रहती है, काहे की कमी रहती है, नाइट्रोजन की कमी रहती है। कुछ insectivorous Plants का यदि हम एग्जाम्पल देखें तो सबसे पहले जो है ड्रोसेरा, इसे जो है इसकी करीब करीब 200 स्पीशीज जो है वह पाई जाती है और आ, इसका इसमें जो है क्या पाया जाता है कि एक प्रकार से जो है ओस के समान चमकीला पदार्थ इसमें पाया जाता है। ये ओस के समान चमकीला पदार्थ क्या होता है कि इससे जो है इसके जो टेंटिकल्स होते हैं उनमें कुछ चिपचिपा पदार्थ निकलता रहता है जो ओस के समान चमकता है और इसलिए इसको सनड्यू भी कहते हैं। और इस चमकीले चिपचिपे पदार्थ की सुगंध से इंसेक्ट जो है इसके ऊपर अट्रैक्ट होता है और बैठता है। जैसे ही वहाँ बैठता है तो वो टेंटिकल्स उसको चारों तरफ से घेर लेते हैं और घेर करके उसको पकड़ लेते हैं। यहाँ जैसे कि हम चित्र में देख रहे हैं कि ये देखो ये टेंटिकल्स हैं, वो टेंटिकल्स जो हैं उनको इंसेक्ट को जो है पकड़ लिए और उससे जो है वो एंजाइम्स का सिक्रीशन हो रहा है, जिसके द्वारा ये उसमें एब्जॉर्ब करते हैं, उसको उसके कीड़े के अंदर के जो न्यूट्रिएंट्स हैं उसको एब्जॉर्ब करते हैं और एब्जॉर्ब करके जो है वो उसमें जब उनका पूरा रस चूस लेते हैं तो उनको वो वापस भूमि पर गिरा देते हैं। दूसरा हम देखें तो यहाँ पर है वीनस फ्लाई ट्रैप। ये जो है इसमें हम देख रहे हैं कि कैसा है, ये जो इसकी जो पत्तियाँ हैं काफी चौड़ी हैं, वो दो भागों में बटी हुई हैं और बीच में जो इनके मिडरिब पाया जा रहा है, ये जो मिडरिब है इसमें सेंसिटिव पॉइंटर पॉइंटेड हेयर्स रहते हैं और उसके किनारे की तरफ मार्जिन में जो है कुछ दांत के समान संरचना पाई जाती है और लंबा जो है पीटियोल होता है। यहाँ पर जब वो इंसेक्ट आता है, आके इसके ऊपर बैठता है, तो जैसे ही वो बैठता है और उसकी हेयर से वो इंसेक्ट को सेंसेशन मिलता है, तो वो तुरंत जो है वो क्या करता है, इंसेक्ट को जो है वो दबा के पकड़ लेता है और पकड़ के वो तब तक नहीं जाने देता जब तक कि उसकी, उसका रस ना चूस ले और जैसे ही वो उसका रस चूसता है, ये पत्ती जो है वापस खुल जाती है। तीसरा जो है निपेंथस। निपेंथस जिसको हम पिचर प्लांट भी कहते हैं या घटपर्णी भी कहते हैं, ये लता के रूप में रहते हैं या जिसको हम आ, कहना चाहिए एक आरोही लता है, जिसमें जिसको हम आ, उसमें एक ढक्कन पाया जाता है। ये ढक्कन जो है वो उस ढक्कन जो है उसमें वो लिड के समान कर, काम करता है ढक्कन, और इसके अंदर पर उसके जो पिचर है या उसका जो कलश है उसके अंदर बहुत सारे जो है ग्लैंड्स पाई जाती हैं और ये जो ग्लैंड्स हैं वो डाइजेस्टिव एंजाइम सिक्रीट करती हैं। ये रस या एंजाइम्स जो हैं ये मीठे होते हैं स्वाद में, इससे अट्रैक्ट होकर कीट जो है इसके पास जाता है और वहाँ पर जाकर के उसके मुँह के पास जाकर के बैठता है और जैसे ही वो वहाँ बैठता है तो वो फिसल जाता है और फिसल कर वो सीधे अंदर की ओर पहुँच जाता है, जहाँ पर जो उसमें कलश में उपस्थित अम्लीय लिक्विड की सहायता से जो है इंसेक्ट को पचा दिया जाता है और वो पचा हुआ पचा कर नाइट्रोजन की आवश्यकता पौधा पूरा कर लेता है। जब तक ये कीड़ा उस प्लांट में कलश के अंदर रहता है तब तक वो ढक्कन बंद रहता है और जैसे ही वो कीड़ा डाइजेस्ट हो जाता है वह ढक्कन फिर अपना खुल जाता है अपने नए शिकार के लिए। और यह हमारे देश में आसाम में बहुतायत से मिलता है क्योंकि वह और साथ ही साथ जो है इसको इस इसको जो है हम देख सकते हैं कि ये किस तरीके से जो है अपना कार्य जो है वो पूरा करता है। इसके बाद एक और insectivorous Plant के बारे में यदि हम देखें तो वो है यूट्रिकुलेरिया। इसे जो है हम ब्लैडर वर्ड भी कहते हैं और यह तालाब, पोखर आदि में बहुतायत से हमारे छत्तीसगढ़ में भी पाया जाता है। इसकी जड़ जो में जो है वो प्रायः अनुपस्थित होती हैं, और पत्तियाँ बहुत ज़्यादा कटी-फटी होती हैं। इन कटी-फटी पत्तियों में कुछ पत्तियाँ जो हैं वो छोटे-छोटे थैली के रूप में या ब्लैडर के रूप में जो है रूपांतरित हो जाती हैं और इसीलिए जो है हम इसे ब्लैडर वर्ड भी कहते हैं। और थैलियों के मुंह पर एक-एक कपाट होता है या वॉल्व होता है जो भीतर की ओर खुलता है। मुंह के चारों ओर अनेक हार्ड हेयर्स पाए जाते हैं और पानी की धारा के साथ इंसेक्ट ब्लैडर में प्रवेश करता है। इंसेक्ट के प्रवेश करने के बाद वॉल्व्स जो है वो बंद हो जाते हैं, जिसके कारण इंसेक्ट थैली के भीतर बंद हो जाता है और थैली की आंतरिक भित्तियों पर उपस्थित डाइजेस्टिव ग्लैंड्स इंसेक्ट को डाइजेस्ट करती हैं। इस पौधे का, इस पौधे की बहुत सारी स्पीशीज जो है हमारे छत्तीसगढ़ के तालाब, पोख, पोखर, नदी आदि पर जो है पाई जाती है और इस तरीके से हम यहाँ पर इसको भी देख सकते हैं कि कैसे जो है इसकी पत्तियां कितनी ज़्यादा कटी-फटी हैं और हमको जो है उसके टिप पर पास-पास में जो है हमको ब्लैडर भी दिखाई दे रहे हैं और उस ब्लैडर का यदि हम आंतरिक संरचना देखें तो अंदर की तरफ देखिए डाइजेस्टिव ग्लैंड्स दिखाई दे रहे हैं और इंसेक्ट जो है वो वाटर के थ्रू अंदर गया है। अंदर जाकर के वो इंसेक्ट देखिए वो पड़ा हुआ है और उसके सेंसिटिव हेयर्स जो है वो और वॉल्व हमको दिखाई दे रहा है। वॉल्व जो है वो बंद हो गया है, जिसके कारण वो इंसेक्ट बाहर नहीं निकल सकता। तो इस प्रकार से हम देखते हैं कि ये insectivorous Plants जो है वो किस तरीके से अपने आवश्यकता, नाइट्रोजन की आवश्यकता को जो है वो पूरा करते हैं। तो आशा है ये आपके लिए काम का, काम आएगा। Thank you.